भारत ने ICC महिला T20 विश्व कप के ग्रूप B के अपने पहले मुकाबले में न्यूजिलेंड को 34 रन से हरा दिया है। भारत के 194 रन के जवाब में न्यूजिलेंड की टीम निर्धादी पीस ओवर में 9 विकट पर 160 रन ही बना पाई। भारती टीम की जीत में कप्तान हर्मन प्रीत कौर और जे मिमा रोटरी गेज की एहम भूमिका रही। हर्मन प्रीत कौर ने जहां तुफानी पारी खेलते हुए 103 रन बनाए तो वहीं जे मिमा ने 69 रन की पारी खेली। अपनी इस तुफानी पारी के दोरान हर्मन प्रीत ने 51 गेंदों पर 7 चोके और 8 छके लगाए। दोनों की इस पारी की बदोलत भारत ने 5 विकट के नुकसान पर 194 रन बनाए। न्यूजिलेंड की ओर से ली ता हूहू ने सबसे ज्यादा दो विकट लिये। अब भारत का T20 की विश्व कप में अगला मैच 11 नौमबर को भारत और पाकिस्तान के बीच खेला जाएगा। देश दुनियां अपने प्रदेश की अन्य खबरों के लिए एनवी न्यूज यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।